Hi friends, Rajesh here from Technobuzznet. तो आप में से काफ़ी लोग जानते हैं कि इस टाइम पे जो है miui 12 जो है काफ़ी सारे डिवाइसेस के लिए जो है इस टाइम पे डिले हो चुका है। काफ़ी सारे डिवाइसेस जो वेट कर रहे थे कि सेकंड बैच में उनको जो है ये अपडेट देखने को मिल जाएगा, बट वो अपडेट अभी भी देखने को नहीं मिला है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि आपको अपडेट जो है कब तक देखने को मिलेगा और क्या इसके पीछे रीज़न है कि क्यों अपडेट जो है डे बाय डे डिले होता जा रहा है। मैं कोई कंफर्म तरीके से नहीं बता सकता हूँ, जो सोर्सेस के थ्रू जो न्यूज़ आ रही है और जो फॉर्म्स के ऊपर जो चीज़ें मेंशन की हैं वही चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि क्या वजह है, क्यों जो है डिले हो रहा है और क्या जो उनके मॉडरेटर्स हैं उनके क्या आंसर्स आ रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को like, comment, share and subscribe करना मत भूलिएगा। चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि Xiaomi का एक अपना कम्युनिटी फोरम है जहां पे आके आप अपने क्वेश्चंस को पुट अप कर सकते हैं और उनके आंसर्स वहां पे आपको उनके मॉडरेटर्स या उनके एडमिन्स जो है वहां पे प्रोवाइड करते हैं। उसी तरीके से जो है कुछ दिनों पहले फर्स्ट ऑफ सितंबर को जो एक यूजर ने Redmi Note 8 के ऊपर जो है क्वेश्चन किया था कि Redmi Note 8 को जो है कब जो है miui 12 का android 10 का अपडेट देखने को मिलेगा, क्योंकि Redmi Note 7 और Redmi Note 9 के डिवाइसेस को ऑलरेडी मिल चुका है। तो ये क्वेश्चन जो वहाँ पुटअप किया था तो उसके कुछ ही देर बाद जो है वहाँ के जो उनके जो सुपर मॉडरेटर हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं फैट 64, उन्होंने एक चीज़ मेंशन की है यहाँ पे, for MIUI 12 and Android 10 you might need to wait, यानी कि अभी भी जो है Redmi Note 8 के यूज़र को काफ़ी वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि अभी तक जो इन सोर्सेस बता रहे हैं कि अभी तक इसकी इंटरनल टेस्टिंग भी स्टार्ट नहीं हुई है। यानी अगर इंटरनल टेस्टिंग ही स्टार्ट नहीं हुई है, यानी कि बीटा टेस्टर्स को टेस्ट नहीं कर पा रहे हैं तो बग्स वगैरह रिपोर्ट नहीं कर पाएंगे, बग्स रिपोर्ट नहीं हो रहे हैं तो उसका स्टेबल वर्जन जो है आपको जल्दी देखने को नहीं मिल सकता है। तो मे बी ये हो सकता है कि Redmi Note 8 के डिवाइसेस को ये सितंबर एंड तक देखने को मिल सकता है। अगर और डिले हुआ तो ये सितंबर के बाद भी जा सकता है, कोई एक स्पेसिफिक डेट नहीं है कि हाँ आपको इस दिन ये अपडेट देखने को मिल जाएगा। तो इस थ्रेड का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहां जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। अगर साथ ही साथ आप हमारे जो टेलीग्राम का जो डिस्कशन फॉरम है उसको ज्वाइन करना चाहते हैं, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहां आप हमारे साथ जाके चैट भी कर सकते हैं। तो एक तरीके से जो है Redmi Note 8 के यूजर्स को तो ये कंफर्म हो गया है कि वहाँ के जो मॉडरेटर जो है वहाँ पर रिप्लाई कर दिया है कि miui 12 और android 10 मिलने में आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो मे बी रीज़न यही हो सकता है कि अभी तक इसकी टेस्टिंग स्टार्ट नहीं हुई है। और सेकंड रीज़न जो अभी जो निकल के आ रहा है, जो काफ़ी सारे जो है फॉरम्स होते हैं मी कम्युनिटी के, वहाँ पे डिस्कस किया गया है। तो जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि इंडिया ने काफ़ी सारे जो है MIUI के एप्लीकेशंस को बैन कर दिया है। तो माना यह जा रहा है कि जो miui 12 का जो अब जो नया अपडेट आपको देखने को मिलने वाला था, अब उसके अंदर से वो उन ऐप्स को रिमूव कर रहे हैं, जैसे मी ब्राउजर, मी वीडियो, इन सब ऐप्स को रिमूव कर रहे हैं और बाकी ऐप्स को ऐसी परमिशन दे रहे हैं कि आप उनको अनइंस्टॉल भी कर पाएँ। ना आपको फ़ोन का बूट ऑर्डर अनलॉक करना है, ना रूट करना है, ना कुछ नहीं। तो मे बी ये भी एक रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से जो उनके डेवलपर्स हैं वो काम कर रहे हैं कि जिन एप्लीकेशंस को आप रिमूव नहीं कर पाते थे उनको अब आप रिमूव कर पाएँ और कुछ एप्लीकेशंस जो है आपको पहले से ही रिमूव करके दी जाएंगी, जैसे मी ब्राउज़र, मी वीडियो वगैरह, जिनको इस टाइम पे इंडियन गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है, जो कि आप भी आपके फ़ोन के अंदर काम नहीं कर रही हैं। जैसे कि आपको पता ही है कि इंडो चाइना की जो सिचुएशन है इस टाइम पे, जहाँ पर कंट्रोवर्सी चल रही है, आपको पता ही है क्या कंट्रोवर्सी चल रही है, तो उसके दौरान जो है इंडियन गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे ऐप्स को भी बैन किया था, जिसके अंदर अभी रिसेंट पबजी को भी बैन किया है। उसी तरीके से इन ऐप्स को भी बैन किया है। तो उसके बाद Xiaomi ने कहा था कि वो जो अगला अपडेट आएगा उसके अंदर से आपको एक क्लीन MIUI देखने को मिलेगा, जिसके अंदर जो भी बैंड एप्लीकेशंस हैं उनको रिमूव कर दिया जाएगा। तो ये भी एक रीज़न माना जा सकता है कि इसलिए भी जो है MIUI 12 के डेवलपमेंट में थोड़ा सा टाइम लग रहा है कि उनको वो रिमूव कर रहे हैं और उसके बाद ही वो आपको ये अपडेट देखने को मिलेगा। तो जो रीज़न मुझे अभी तक पता है वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। अगर आपके पास कोई और टिप है या और न्यूज़ है जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, या फिर हमारे जो टेलीग्राम का जो ग्रुप है उसको आप ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा, like comment share and subscribe करना मत भूलिएगा। तो चल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.